दोस्तों नमस्कार मैं हूँ दीपक इमानसूर आप देख रहे हैं टीचिंग वाला बिहार शिक्षक भरती टीरी 3.0 एक्जाम को लेकर लगातार अपडेट्स आ रहे हैं एक बार फिर नई अपडेट आई है ओमर अप्लोड को लेकर जो मैं आप लोग को बदाना चाहता हूं न्यूज 18 के माध्यम से एक बार फिर से अपडेट आई है जो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं आपको टूइट भी दिखाऊंगा और लगातार आप जो है न्यूज चैनल में भी इस चीज़ को देख पा रहे होंगे कि अगस्त के अंद तक आपको रिजल्ट जारी होगा और उससे जुरी ही भी बाकी खबर भी यहाँ पर सामने आ गई है कि कल रात यानि कि 14 अगस्त जो मैंने दिन में आपको बताया था कि 14 अगस्त तक रिजल्ट आने की बात है तो कल रात यानि कि 14 अगस्त को रात 12 बज़े के बाद जारी होगा OMR तो मतलब 12 बज़े के बाद कल रात जारी हो सकता है तो अब यहाँ पर आप किसी भी टाइम हो सकता है तो यह अपडेट यहाँ पर आई है कल रात 12 बचे के बात जारी होगा है OMR, OMR अप्लोडिंग की प्रकरिया सुरू है जो दिन में भी मैंने आपको अप्लोड अप्डेट बताया था त्यारी 3 सिक्षक बाली परिक्षा से जुड़ी बड़ी ख़वर कल रात 12 बचे के बात जारी होगा OMR कल रात के बाद क्लास 1 से लेकर 12 तक क्या अप्यर्ती देख सकेंगा OMR तो एक साथ आप सारा देख पाएंगे OMR अप्लोडिंग की प्रकरिया जारी है और सभी 6 लाख अभियर्ती एक साथ देख सकेंगा OMR 18 अगस्त के बाद अब जारी होगा आंसर की तो आंसर की 18 अगस्त के बाद जारी होगा आपत्ती के लिए आपको 3 दिन का समय दिया जाएगा आंसर की आने के बाद रिजल्ट में अब एक सप्ता और भिलंब हो सकता है अगस्त के अंत तक रिजल्ट आपका जारी होगा 50 प्रतिसक्त आरक्षन को लेकर समान प्रसासन के पत्र का भी अभी तक इंतिजार है और 15 अगस्त तक आरक्षन को लेकर जारी हो सकता है पत्र अगस्त के बाद आंसर की आएगा फिर आप अपत्ति कर पाएंगे और साल के लास्ट मैंने के लास्ट तक आपको ये जो है इसका आपको रिजल्ट भी आपको देखने को मिल जाएगा बाकी यही वेब साइट है इसे पर आप लोग देख सकते हैं तो बहुत-बहुत आप लो जो आपका है यहाँ पर नूपती बीपेसी टीरेव फ्रिपेंटो के नाम से प्रेपरेशन कर सकते हैं एक और चीज़ जो साहएद आपको कर डिस्क्लोज होने वाला था लेकिन आप जाकर अभी वह देख सकते हैं वह 14 अगस्त होने अभी भी देख सकते हैं कि 15 अगस्त के अफसर पर कुछ विशेश ऑफर भी है सभी बैचेस पर तो अभी वो अफिसेली अनॉंस नहीं है लेकिन आप जाके देख सकते तैंकियो फेरीबड़ी बहुत धन्यवाद बबाइट जैहिन